क्या neet 2025 के एग्जाम पैटर्न में कोई चेंज देखने को मिलेगा? क्या पेपर बहुत ज्यादा डिफिकल्ट आ जाएगा हाई कट ऑफ को देखते हुए, या syllabus में कोई चेंज देखने को मिलेगा? तो बेटा मैं बहुत क्लियर कर देना चाहता हूं, neet 2025 एग्जाम में आपको ऐसा कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलेगा। जैसे क्वेश्चंस आपने 2024 में देखे, जो syllabus आपने 2024 में फॉलो किया वही syllabus आपको 2025 में भी फॉलो करना है। कुछ चीजों का बस आपको ध्यान रखना है। पहला कि पेपर NCERT से ही आएगा, आपको बस एफिशिएंट प्रैक्टिस करके अपना रिवीजन इस तरीके से करना है कि एग्जाम में आपको सारे देखे हुए क्वेश्चन मिले। मैं हर साल अपनी क्लास में टॉप 1000 क्वेश्चन कराता हूं और आप देखोगे 90% एक्यूरेसी के साथ मैं नीट एग्जाम का पेपर प्रेडिक्ट करता हूं और यही प्रेडिक्शन अब आप भी कर पाएंगे मेरे नीट क्वेश्चन बैंक की मदद से। हमने लगभग 10,000 सवाल आपके लिए बनाए हैं biology के, लगभग 5,000 सवाल केमिस्ट्री के और लगभग 5,000 सवाल फिजिक्स के आपके लिए बनाए गए हैं। ये सभी सवाल एक एक NCERT लाइन से निचोड़ के बनाया गया है और इसमें हर तरह के क्वेश्चन का ध्यान रखा गया है, चाहे वो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन हो, चाहे वो असर्शन रीजन क्वेश्चन हो, चाहे वो मैच द फॉलोइंग हो, चाहे वो डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन हो, हर तरह के क्वेश्चन का एक प्रॉपर ब्लेंड आपको मिलता है। इन किताबों का फॉर्मेट हमने कुछ इस तरीके से रखा है कि सबसे पहले आपको टॉपिक वाइज क्वेश्चन सॉल्व करने को मिलते हैं और जब आप पूरा चैप्टर कंप्लीट कर लेते हो तो हम एक चैप्टर वाइज मॉक टेस्ट भी कराते हैं आपका। इन सभी क्वेश्चन के डिटेल्ड आंसर की और सॉल्यूशन आपको हमारी किताब में मिल जाती है और साथ ही साथ आप हमारे फंडा बॉक्स ऐप पे इनका वीडियो सॉल्यूशन और इन ऐप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं अगर आप कहीं ट्रैवल कर रहे हैं और अपनी किताब भूल जाते हैं तो। इन किताबों के साथ आप अगर हमारा पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर का कॉम्बो भी परचेज कर लेते हैं तो आपकी पूरी प्रैक्टिस की जिम्मेदारी हमारी हो जाती है। मतलब आपने चैप्टर वाइज टेस्ट दिया, आपने टॉपिक वाइज क्वेश्चन किए, आपने पीवाईक्यू किया, आपने एग्जाम्पलर किया और इसके बाद आप नीट एग्जाम देने जाएंगे तो सारे क्वेश्चन आपको देखे हुए मिलेंगे। ये एफिशिएंट क्वेश्चन सीरीज हमने आपके लिए बनाई है ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो इररेलेवेंट सवाल करने में और एग्जैक्टली जहां से पेपर बन सकता है उन सभी टॉपिक को कवर करके एक कैप्सूल के फॉर्म में एक प्रैक्टिस क्वेश्चन सेट आपके लिए बनाया गया है। तो फटाफट नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक कीजिए और आज ही इस बुक की मदद से अपनी neet 2025 की जर्नी में चार चांद लगा लीजिए। All the best.
हेलो बच्चा लोग, तो welcome to your PYQ series, जिसमें जैसा कि मैंने आपको बताया था हम 11th से शुरू करेंगे और पहला चैप्टर 11th क्लास का आज हम डिस्कस करने वाले हैं, which is the living world. मैं क्विकली आप लोगों को ब्रीफ कर दूं, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है कि पीवाईक्यू को सॉल्व कैसे किया जाता है, तो हम सिर्फ डायरेक्ट सॉल्व नहीं करेंगे, हम टॉपिक समझेंगे, हम वो मैजिक पैटर्न ढूंढेंगे इस पूरे ट्रेंड को एनालाइज कर कर, इस पूरे पीवाईक्यू को देखकर कि एक्चुअली एनटीए को पसंद क्या है और वो हमें आता है या नहीं आता है। तो एक चीज़ अगर आप शुरू कर रहे हैं अभी प्रैक्टिस करना, तो अपने पास आप लोग मिस्टेक नोटबुक ज़रूर रखेंगे। अगर नहीं है तो अभी पहले तो उसको ले आइए, क्योंकि जैसा मैंने आप लोगों से डिस्कस किया था बेटा, आप एक बार चैप्टर पढ़ चुके हैं, अब आप पीवाईक्यू सॉल्व करेंगे तो आपको पता लगेगा कि अगर आप नीट के एग्जामिनेशन में बैठे होते 2024 में, 23 में, 22 में, है ना, तो क्या आप वो क्वेश्चन कर पाते जो आया था। और अगर वो क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो रहा है, सेम पैटर्न रिपीट हो रहा है और आप नहीं सॉल्व कर पाए, आपने नेगेटिव किया, किसी भी रीज़न से कोई सिली मिस्टेक हुई, आपसे नहीं हो पाया, इसका मतलब वो पर्टिकुलर चीज़ आपकी वीक है, उसको आप दोबारा पढ़ेंगे, एनसीईआरटी से दोबारा पढ़ेंगे, टॉपिक क्लियर करेंगे और उसकी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे। और वो ज़्यादा प्रैक्टिस हम कब करेंगे? कल, जब हम टॉप 100 क्वेश्चन सीरीज करेंगे इसी चैप्टर की। तो इस तरीके से आपका हर एक चैप्टर क्लियर होता जाएगा, वीक पोर्शन स्ट्रॉन्ग होते जाएंगे और आप neet 2025 के लिए एकदम तैयार हो जाओगे। ठीक है, तो लिविंग वर्ल्ड अपने शुरू करते हैं। मैं फटाफट से आप लोगों को सिलेबस की थोड़ी क्लैरिटी भी यहाँ पे दे दूँ। मुझे पता है कि जो नया सिलेबस आया है उसको लेकर आप सबने बहुत सारी वीडियोस देख रखी हैं और आप यूज टू हैं कि वहाँ पर क्या चल रहा है, लेकिन कुछ बच्चे हैं जो अभी भी पुराने और न्यू सिलेबस में कंफ्यूज हैं, तो मैं चैप्टर वाइज एक ब्रीफ आपको दिया करूंगी। अगर आपके पास पुरानी एनसीईआरटी है तो आपको ये पता होगा कि द लिविंग वर्ल्ड वाले चैप्टर में पहले ना चार टॉपिक आते थे। ठीक है, चार टॉपिक का ये चैप्टर बना हुआ था। सबसे पहले आपके पास आता था व्हाट इज लिविंग, ठीक है। दूसरा टॉपिक आपके पास होता था taxonomical, sorry diversity in the living world, है ना। दूसरा आपके पास होता था diversity in the living world वाला, ये हो गया। तीसरा टॉपिक आपके पास होता था टेक्सोनॉमिकल कैटेगरीज, और फाइनल और लास्ट टॉपिक आपके पास था टेक्सोनॉमिकल एड्स। ये चार टॉपिक थे। न्यू एनसीईआरटी में ये कट हो चुका है, ठीक है, ध्यान से सुनना, ये न्यू एनसीईआरटी में नहीं है what is living. Taxonomical aids जिसमें आप हर्बेरियम, फ्लोरा, फोना की बॉटनिकल गार्डन्स ये सब पढ़ते थे, वो भी नहीं है। न्यू एनसीईआरटी में सिर्फ ये दोनों टॉपिक है, diversity in the living world और टेक्सोनॉमिकल कैटेगरीज। ठीक है, तो पहला फोकस हमारा किस पे रहेगा? न्यू एनसीईआरटी पे। व्हाट इज लिविंग हमारी न्यू एनसीईआरटी में नहीं है, पर जो हमारे एनएमसी ने हमें अपडेटेड सिलेबस दिया था, जो अपडेटेड सिलेबस उसमें हमारे पास ये एडेड टॉपिक की तरह है, मतलब ये टॉपिक उस सिलेबस में लिखा हुआ था, एनसीईआरटी में नहीं है, सिलेबस में है। तो क्या छोड़ के जाना है? नहीं, पढ़ के जाना है। क्या टेक्सोनॉमिकल एड पूरा छोड़ सकते हैं? हाँ, इससे आपको कुछ लेना देना नहीं है। प्रायोरिटी इन दोनों टॉपिक्स को दोगे। लास्ट में मैं ये भी आपको कराऊंगी कि इससे कैसे क्वेश्चन आए थे, क्योंकि हमारे एडेड टॉपिक में तो हम छोड़ेंगे नहीं, ठीक है, लेकिन शुरू हम इन दोनों से करेंगे। ये वाली बात क्लियर हो गई। और एक और चीज़, जैसा मैंने आपको बताया था कि आप ट्रेंड देख सकते हो, आप पीवाईक्यू से समझ सकते हो कौन सा चैप्टर कितना इंपॉर्टेंट है। तो 2024 में इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन नहीं आया था। मैं रीनीट की बात नहीं करी, पर जो मेन एग्जाम था इस चैप्टर से ना बेटा एक भी क्वेश्चन नहीं आया था। तो ऑलरेडी एक या दो मिल जाता है, पिछले साल वो भी नहीं था। पर क्या हम छोड़ के जाएंगे? नहीं, हम करके जाएंगे, क्योंकि हमारी एनसीईआरटी में है और हर चैप्टर हमारे लिए ज़रूरी है। लेकिन किसी क्वेश्चन से हमें भावुक नहीं होना है, डिमोटिवेट नहीं होना है। मैं पिछले 30 साल के क्वेश्चन कराऊंगी, 94 से लेकर 2025 तक। कुछ इरेलीवेंट होगा तो यहीं बता दूंगी, लेकिन छोड़ना नहीं है। कभी-कभी पुराने PYQ के ऑप्शंस यूज हो जाते हैं, रीयूज हो जाते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो देखना, मैंने उसमें ये बात समझाई थी। तो अब सारी चीज़ों की क्लैरिटी अगर आपको हो गई है तो मिस्टेक नोटबुक अपने पास रखो, PYQ बुक ओपन कर लो, नहीं खरीदी है तो खरीद लो fundabox.in पे जाकर आपको टॉपिक वाइज PYQ सेग्रीगेटेड मिलेंगे और मेरे साथ आपने The Living World सॉल्व करना शुरू करना है और देखना है कि आपको कितना आता है। पहला टॉपिक जिससे क्वेश्चन आए हुए हैं diversity in the living world of course. तो 2019 में क्वेश्चन इस टॉपिक से आया था। यहाँ पर आप देख सकते हो, आपसे पूछ रहे हैं इसमें से कौन सा ICBN के रूल्स के अगेंस्ट है। अब देखो कैसे सॉल्व करते हैं, अप्रोच करना भी सीखो, क्योंकि बहुत दुख तब होता है जब आती जाती चीज़ बच्चा गलत करके आता है। और वो गलतियां कब होती हैं, एक सबसे बड़ी गलती जो बच्चे करते हैं, जो मैं रेजिडेंशियल में भी बच्चों को करते हुए देखती हूँ, पहला ऑप्शन रीड किया, आंसर आया, चार ऑप्शन ही नहीं रीड किए। तो ये हम बिल्कुल भी आदत नहीं डालेंगे। हमें आंसर दिख रहा होगा, हम तब भी चारों ऑप्शन रीड करने की हैबिट रखेंगे। हमें स्पीड भी चाहिए लेकिन हमें एक्यूरेसी भी चाहिए, हम नेगेटिव मार्क्स यहाँ पर अफोर्ड नहीं कर सकते। दूसरा, पेन पेपर हाथ में होगा ना, पेन मिलेगा ना आपको, पेन होगा आपके पास, तो सर्कल करना शुरू करो कीवर्ड्स को कि मुझसे पूछा क्या है। इंपॉर्टेंट कीवर्ड यहाँ पर है ICBN। क्या मुझसे पूछा है कि ICBN का रूल क्या है या मुझसे पूछा कौन सा रूल नहीं है, तो पॉइंट था अगेंस्ट, मतलब पहली बात मुझे इनकरेक्ट बताना है। सर्कल करने से ना आपके दिमाग को थोड़ा क्लैरिफिकेशन मिलता है बेटा, पेन यूज करने से, सर्कल करने से आपके दिमाग को पता चलता है कि मुझसे पूछ रहे हैं क्या ICBN के अगेंस्ट है। अब आप आंसर कीजिए, मतलब आपको इनकरेक्ट बताना है कौन सा रूल नहीं है। ICBN क्या है? International code for botanical nomenclature. दो ऑर्गेनाइजेशन NCERT लिखती है, एक बॉटनिकल nomenclature वाली, एक जूलॉजिकल nomenclature वाली। इन्होंने मिलकर कुछ रूल्स दिए थे जिससे हम बाइनोमियल nomenclature करते हैं। चार रूल्स NCERT लिखती है और आप पैटर्न देखना अभी बेटा, मैक्सिमम क्वेश्चन इस टॉपिक में अगर आए हुए हैं ना PYQ में तो nomenclature से आए हुए हैं। इतना सिंपल टॉपिक हर बार रिपीट होता है अलग अलग तरीके से, अब आप खुद देखना। तो 2019 का क्वेश्चन देख लो जरा। यहाँ पर पहला ऑप्शन मुझको क्या कह रहा है कि अगर हैंड रिटन साइंटिफिक नेम है तो उससे अंडरलाइन करेंगे, बिल्कुल करेंगे। हर स्पीशीज का एक जेनेरिक नेम होता है और एक स्पेसिफिक एपिथेट होता है, तभी तो उसको बाइनोमियल nomenclature कहते हैं। साइंटिफिक नेम लैटिन से डिराइव्ड है, डेड लैंग्वेज हमने ले रखी है, और इटैलिक्स हम करते हैं अगर वो प्रिंटेड फॉर्मेट में है तो, बिल्कुल ये रूल होता है। जेनेरिक और स्पेसिफिक नेम अगर हम लिख रहे हैं तो वो स्मॉल लेटर से स्टार्ट होगा। जेनेरिक नेम का पहला लेटर कैपिटल होता है, स्पेसिफिक एपिथेट का पहला लेटर स्मॉल होता है, दोनों का पहला लेटर स्मॉल नहीं होता। गलती हमको मिल गई, आंसर क्या हो जाएगा? डी। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा बेटा? डी। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 2019 में ही था, ये 19 का है, ये उड़ीसा के पेपर का है, ठीक है। फिर से मुझे बताना है कि इसमें से कौन सा कैरोलस लीनियस का दिया हुआ करेक्ट साइंटिफिक नेम है। फिर से nomenclature पे क्वेश्चन आया।
लीनियस के बारे में याद रखना, फादर ऑफ taxonomy भी इनको बोला जाता है, फादर ऑफ बाइनोमियल nomenclature भी इनको बोला जाता है। The Living World वाले चैप्टर में लीनियस का बहुत नाम है, ठीक है। लीनियस ने दो बुक्स लिखी थी, एक सिस्टमा नेचुरा, एक स्पीशीज प्लांटेरम, उस पर कुछ कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं तो वो ध्यान रखना। अब इसको देख लो, आपको पहचानना था कि कौन सा नाम सही लिखा है, तो ये फिर से रूल्स पे हो गया। नाम हमको क्या कहता है कि पहला जेनेरिक नेम का पहला लेटर कैपिटल, वो तो सब में है। स्पेसिफिक एपिथेट का पहला लेटर स्मॉल, वो इसमें नहीं है, यहाँ आई कैपिटल है, तो ये तो मैंने पहले एलिमिनेट कर दिया। एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करेंगे तो टाइम भी बचता है, गलती होने के चांसेस भी कम होते हैं। तो मैंने पहला रूल लगा दिया। दूसरा रूल मुझे पता है कि लैटिन और इटैलिक्स, तो मुझे इटैलिक्स भी दिख रहा है। फिर मैं इन दोनों नाम के सिवा एक ऑथर का नाम भी ऐड कर सकती हूँ, पर एब्रीविएटेड। यहाँ पर ऑथर का नाम नहीं है, मैं प्रायोरिटी नहीं दूंगी। यहाँ पर ऑथर का नाम है, यहाँ पर है, पर ये पूरा नाम है, मुझे दोनों नहीं चाहिए, मुझे शॉर्ट जितना हो सके शॉर्ट चाहिए और एब्रीविएटेड चाहिए। तो ये करेक्ट फॉर्म होता है और आंसर क्या हो जाएगा, ए। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ए। अगला क्वेश्चन देखो, 2016 का है, पहले पेपर में नीट में था ये, ठीक है। nomenclature, फिर से nomenclature का क्वेश्चन देखो, 16 में आया, 19 में आया, nomenclature का क्वेश्चन। nomenclature कुछ यूनिवर्सल रूल से गवर्न होता है, ठीक है जी, होता है। इसमें से कौन सा उस रूल के कॉन्ट्रेरी है, देखो मैंने सर्कल किया कि मुझसे पूछ रहे हैं कौन सा रूल गलत है, मुझसे सही नहीं पूछ रहे, मुझसे गलत पूछ रहे हैं, कॉन्ट्रेरी वर्ड यूज किया है। First word in biological name represent the genus name, जी हाँ, और सेकंड स्पेसिफिक एपिथेट होता है, बिल्कुल। नेम्स लैटिन में होते हैं, इटैलिसाइज्ड होते हैं, देख रहे हो आप 2019 में ऑप्शन तक सेम आए थे, इसीलिए बोल देते हैं कि पीवाईक्यू रिपीट होता है और इसीलिए बोलते हैं कि पीवाईक्यू इंपॉर्टेंट है। अगर आप हाथ से लिखोगे तो नेम को अंडरलाइन करना पड़ेगा, बिल्कुल करना पड़ेगा। क्या बायोलॉजिकल नेम किसी भी लैंग्वेज में लिख सकते हो? नहीं, हमने अभी देखा हम लैटिन लैंग्वेज या डेड लैंग्वेज का ही यूज करते हैं, तो आंसर इनकरेक्ट हमारे पास क्या हो जाएगा, डी। ठीक है जी, अगला क्वेश्चन देख लो जरा, चार स्टेटमेंट दिया है और करेक्ट आपको यहाँ पर बताना है, और ये भी क्वेश्चन है आपको बता दिया कि कोई दो ही करेक्ट है जो आपको बताने हैं। रीड करें, पहला ऑप्शन क्या कह रहा है, definition of biological species Ernst Mayr ने दिया था, ये बात बिल्कुल ठीक है। ये जो पूरी यूनिट शुरू होती है ना उसके स्टार्टिंग में लिख रखा है बेटा, दो साइंटिस्ट आएंगे, एक अर्नस्ट मेयर है, एक अर्नस्ट हैकल है, प्लीज कंफ्यूज मत होना। आपके नीट के सिलेबस में हैकल का नाम एवोल्यूशन में आप पढ़ते हो, जहां ऑन्टोजेनी, रिकैपिचुलेट, फाइलोजेनी की आप बात करते हो, रिकैपिचुलेशन थ्योरी, वहां हैकल आते हैं, ठीक है। और हैकल आप थ्री किंगडम classification में भी पढ़ते हो, तो वो भी अर्नस्ट है। ये अर्नस्ट मेयर है, वो हैकल है। मेयर ने हमें बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट ऑफ स्पीशीज दिया था, ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। उन्होंने कॉन्सेप्ट दिया था कि अगर दो ऑर्गेनिज्म, दो मेंबर आपस में रिप्रोड्यूस कर पा रहे तो वो सेम स्पीशीज है, अगर वो रिप्रोडक्टिवली आइसोलेटेड है, नहीं रिप्रोड्यूस कर पा रहे, तो वो दो अलग अलग स्पीशीज है, ये बात कही थी उन्होंने बस, ठीक है। Photo period does not affect reproduction in plants, ये line actually what is living की है, जो अब न्यू NCERT में नहीं है, ये लाइन वहां की है।
जब आप अलग अलग कैरेक्टर पढ़ते हो व्हाट इज लिविंग में कि कौन से कैरेक्टर हैं जिसकी वजह से आप और मैं लिविंग हैं, तो अगर आपको याद हो तो growth, reproduction, metabolism, cellular organisation, पांचवा क्या था? कॉन्शियसनेस। तो कॉन्शियसनेस वाले पैराग्राफ में एनसीईआरटी लिखती है कि हम हर एक स्टिमुलस को ना रिस्पॉन्ड करते हैं, तो वहीं लाइट भी एक स्टिमुलस है, तो हमारे लिविंग ऑर्गेनिज्म उसको रिस्पॉन्ड करते हैं। कितनी देर के लिए लाइट रह रही है उस पर डिपेंड कर रहा है कि प्लांट की रिप्रोडक्शन, फ्लावरिंग डिपेंड करती है ना, हम ये चीज़ प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में भी पढ़ते हैं, तो ये सेंटेंस ठीक है। पर यहाँ इन्होंने लिखा है डज नॉट अफेक्ट, तो ये गलत हो गया। क्यों भैया? बिल्कुल अफेक्ट करता है, वो एक स्टिमुलस है, प्लांट रिस्पॉन्ड करेगा, तो ये गलत हो गया statement. Binomial nomenclature R H Whittaker ने दिया था? नहीं, आर एच विटेकर ने नहीं दिया था, लीनियस चचा ने दिया था, कैरोलस लीनियस ने दिया था। आर एच विटेकर कहाँ पढ़ते हो? बायोलॉजिकल classification में। क्या दिया था इन्होंने? The famous five kingdom classification, जो मोस्ट एक्सेप्टेड classification है, 1969 में दिया था। याद रखना, सीधा सीधा क्वेश्चन आता है। तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, तो आंसर तो हमें पता चल गया वैसे कि वन और फोर होगा, पर मैं फोर्थ भी रीड कर देती हूँ। यहाँ बोल रहे हैं यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म में रिप्रोडक्शन और ग्रोथ सिनोनिमस है, मतलब सेम बात है, मतलब म्यूचुअली इंक्लूसिव इवेंट है। ये भी आपकी एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है बेटा। अगर एक ऑर्गेनिज्म यूनिसेल्यूलर है, ग्रोथ कैसे होती है? या तो सेल डिवाइड करके या मास में इंक्रीज करके। सोचो अगर इस सेल को ग्रोथ करनी है और इसने ग्रोथ करने के लिए डिवीजन कर दिया, अब ये डिवीजन ही तो इसको इसकी रिप्रोडक्शन थी, यही तो इसकी रिप्रोडक्शन है, और ये क्या रिप्रोडक्शन करेगा? तो यूनिसेल्यूलर के लिए ग्रोथ और रिप्रोडक्शन एक ही बात होती है। ये स्टेटमेंट ठीक है, ये स्टेटमेंट ठीक है, आंसर हो जाएगा सी। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा बच्चा? सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें से कौन सा ऑर्गेनिज्म, ठीक है, साइंटिफिकली करेक्ट उसकी नेमिंग हुई है। फिर से nomenclature का क्वेश्चन आ गया, 2012 में है, अभी हम 2016 का देख रहे थे, 2012 में। तो nomenclature आप देख लो, इसका मतलब अगर आप ये टॉपिक पढ़ोगे एनसीईआरटी से, कुछ भी हो जाए nomenclature तो स्ट्रांग होना चाहिए, क्योंकि अगर आता है तो उसी से क्वेश्चन आता है, इसीलिए हम पीवाईक्यू कर रहे हैं, इसे कहते हैं एनालाइज करना। अब देखो जरा, फिर से आपको इंटरनेशनल रूल्स ऑफ nomenclature को फॉलो करते हुए बताना है कौन सी नेमिंग करेक्ट है। मस्का डोमेस्टिका, ये ना एक टेबल दे रखा है एनसीईआरटी में लास्ट में, जिसमें दो प्लांट और दो एनिमल के बारे में बता रखा है। एक हाउस फ्लाई मस्का डोमेस्टिका, एक हम ह्यूमंस होमोसेपियन, एक दे रखा है वीट ट्राइटिकम एस्टिवम, और एक दे रखा है मैंगो मैंजीफेरा इंडिका। चार की बात की हुई है, तो वहां मस्का डोमेस्टिका है। मस्का डोमेस्टिका क्या है? घर में मिलने वाली मक्खी, हाउस फ्लाई। तो क्या ये हाउस लिजर्ड है, ये एक रेप्टाइल है? जी नहीं, ये मक्खी है। प्लास्मोडियम फैल्सीपेरम, प्लास्मोडियम एक पैरासाइट है, ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज में पढ़ते हो। अब देखो दो चैप्टर मिक्स कर दिए गए हैं। तो Plasmodium falciparum human health and disease में पढ़ते हो। प्लास्मोडियम एक प्रोटोजोन है, एक पैथोजन है, और ये मलेरिया करता है। ये ये स्टेटमेंट ठीक है। और हमसे पूछा क्या है, करेक्ट या इनकरेक्ट? हमसे करेक्ट ही पूछा है।
ये इनकरेक्ट है, आंसर तो आ गया, लेकिन मैं सारे ऑप्शन रीड करूंगी। फेलिस टिग्रिस की अगर बात करें बेटा तो हम पढ़ते हैं NCERT में, हम टिग्रिस भी पढ़ते हैं, हम लियो भी पढ़ते हैं, हम पार्डस भी पढ़ते हैं, पर इन तीनों स्पीशीज का जो जीनस है ना वो फेलिस नहीं है, वो पेंथीरा है। अगर आप याद करो तो पेंथीरा जीनस में आते हैं ये। Panthera tigris tiger, Panthera leo lion, Panthera pardus leopard. मैंने आपको तीन चीजें रिवाइज भी करवा दी। तो ये टाइगर के लिए गलत हो जाएगा क्योंकि जीनस का नेम गलत है। ई कोलाई की फुल फॉर्म एंटा अमीबा कोलाई नहीं होती। जब ये क्वेश्चन आया था 2012 में तो बहुत से बच्चों ने फोर किया था, यहाँ पर कंफ्यूजन हुई थी बच्चों के साथ, ये हमें हमारे टीचर्स बताते होते थे कि ये गलती करी थी क्योंकि ई की फुल फॉर्म नहीं पता। एंटा अमीबा हिस्टोलाइटिक है, वो अमीबाइसिस करेगा, वो ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज में पढ़ोगे। यहाँ ई की फुल फॉर्म एस्चेरिया कोलाई होती है, एंटा अमीबा नहीं होती। तो ये स्टेटमेंट भी हमारे पास गलत हो जाएगा और आंसर क्या आएगा बेटा, बी। आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा बच्चे, बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लीनियस को किसका क्रेडिट दोगे? तो बाइनोमियल nomenclature, इस चैप्टर में यही पढ़ रहे हैं हम बार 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 बार, देखो nomenclature से क्वेश्चन आ रहा है। थ्योरी ऑफ बायोजेनेसिस, वैसे इसको प्रपोज करने वाले पहले लुइस पास्चर थे, जब उन्होंने ए बायोजेनेसिस को गलत प्रूव किया था। माइक्रोस्कोप आपके NCERT के syllabus में इसकी डिस्कवरी किसने करी, नहीं है, वैसे जेकैरिस का नाम आता है। ब्लड सर्कुलेशन विलियम हार्वी ने डिस्कवर करी थी, ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज में आएगा। तो लीनियस का काम ए ही है। इसी बहाने मैंने आपको दो तीन चीजें और याद भी करवा दी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, इसके साथ एक टॉपिक हो गया, इतने ही क्वेश्चन आए थे और आपने देखे होंगे कितने क्वेश्चन देखे हमने, I think 6 के अराउंड है, वन जितने भी हैं ये 5 या 6 होंगे, तो 99% तो nomenclature है, इसका मतलब nomenclature इंपॉर्टेंट है, सीधा सीधा क्वेश्चन आता है, बात खत्म। अगला टॉपिक करते हैं टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज। देखो जरा 2022 में क्वेश्चन आया था टेक्सोनॉमिक कैटेगरी से, ये रिसेंट में आ गया हमारे पास, क्योंकि 24 में भी नहीं था, 23 में भी नहीं था, तो 22 में आ गया, और 19 का तो आपने देखा ही है, ठीक है। इन दी टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज कौन सा अरेंजमेंट असेंडिंग ऑर्डर में करेक्ट है? जब आप कैटेगरीज पढ़ते हो, आप हायरार्की पढ़ते हो, तो हर बच्चे ने अपना निमोनिक बना रखा है, जो भी निमोनिक बना रखा हो पर याद तो होना चाहिए। मैं एक बार फिर से रिवाइज करवा दूं, किंगडम, फिर हमारे पास आता है डिवीजन, डिवीजन हम प्लांट्स के लिए यूज करते हैं, फाइलम हम एनिमल्स के लिए यूज करते हैं, और यहाँ देखो एनिमल्स लिखा है, तो हो सकता है कि क्वेश्चन आपको कंफ्यूज करे फाइलम और एनिमल के बीच में, तो वो कीवर्ड पकड़ना भी जरूरी है। किंगडम डिवीजन के बाद बेटा क्या आएगा, क्लास, क्लास के बाद ऑर्डर, ऑर्डर के बाद फैमिली, ठीक है, ये मैं यहाँ से हटा के नीचे लिख देती हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो। ऑर्डर के बाद क्या आएगी, फैमिली, है ना, फैमिली के बाद क्या आएगा, जीनस, और फाइनली जीनस के बाद क्या आएगा, स्पीशीज। ये सीक्वेंस होता है अपने पास। वैसे तो टेक्निकली अगर ये असेंडिंग ऑर्डर बोल रहे हैं तो ये बेसिक यूनिट होती है और ये लार्जेस्ट यूनिट होती है, तो असेंडिंग तो स्पीशीज से किंगडम की तरफ जाना चाहिए, पर देखो तो सारे ऑप्शन ही किंगडम से शुरू हो रहे हैं, तो असेंडिंग का तो कोई मतलब ही नहीं है, बस सीक्वेंस देखना है आपको, ठीक है। तो ये किंगडम हो गया, किंगडम हो गया, किंगडम हो गया, किंगडम हो गया, किंगडम के बाद क्या आना चाहिए, फाइलम, वो एक ही ऑप्शन में।
फाइलम ऑर्डर के बाद नहीं आएगी, क्लास के बाद नहीं आएगी, क्लास के बाद नहीं आएगी। मतलब ऐसे तो आप सीधा ही कर सकते थे इसको। अगर आपको इतना सीक्वेंस भी पता है ना कि किंगडम के बाद फाइलम है, तब भी कर सकते थे, एक ही ऑप्शन में। Kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. तो इतना आसान क्वेश्चन था ये, इतना आसान क्वेश्चन था। आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? बी। पर ये सीक्वेंस प्लीज अच्छे से याद रखिएगा। आगे देखो अगला क्वेश्चन, इसमें से कौन सा फैमिली मसीडी को बिलोंग करता है? ये फिर से उस टेबल से लिया हुआ क्वेश्चन है। मतलब अभी तक क्वेश्चन या तो nomenclature के आ रहे हैं या टेबल के आ रहे हैं। मसीडी फैमिली किसकी है? मस्का डोमेस्टिका की। मस्का डोमेस्टिका कौन है? हमारी हाउस फ्लाई है। आंसर क्या हो जाएगा? ए। मतलब इतना सिंपल क्वेश्चन हो ही नहीं सकता। 2021 तो 21, 22, 19 लगातार एक एक क्वेश्चन आ रहा था। 19 में भी हमने देखा है, 21 में भी देखा है और 22 में भी देखा है। पैटर्न तो हम समझ रहे हैं। 16 में भाई का, काफी क्वेश्चन आए थे, दो आपने उस टॉपिक से भी देख लिए, एक इस टॉपिक से भी। तो 16 में बहुत क्वेश्चन पूछे गए थे इससे। फिर धीरे धीरे एक एक क्वेश्चन आने लगा और लास्ट ईयर में तो था भी नहीं। तो दिस इज द पैटर्न. आपको मैच करना है इस क्वेश्चन में, हाउस फ्लाई का सारा classification है और आपको मैच करना है। देखो फिर से वही टेबल, चार ऑर्गेनिज्म दे रखे हैं, हाउस फ्लाई बार बार ले रहे हैं ये लोग। तो हाउस फ्लाई क्या है जी? हमारी मस्का डोमेस्टिका है। मस्का डोमेस्टिका हमारी मक्खी है, मक्खी हमारा इंसेक्ट है, इंसेक्ट हमारे फाइलम आर्थ्रोपोडा में आता है। तो फाइलम हमारे पास क्या है? आर्थ्रोपोडा है ना। फाइलम हमारे, सॉरी हाँ, फाइलम हमारे पास क्या है? आर्थ्रोपोडा। तो ए का, सॉरी डी का क्या हो जाएगा? टू। डी का टू देखो वैसे ना एक ही ऑप्शन में है, तो ये आप एनिमल किंगडम से भी कर सकते थे। एनिमल किंगडम में हम इतना तो पढ़ते हैं, मक्खी, इंसेक्ट, ये सब आर्थ्रोपोडा में आते हैं कि फाइलम तो आर्थ्रोपोडा है, ठीक है, और वो एक ही ऑप्शन में। अगर आपको ये टेबल नहीं भी आता था Living World का, आप इसको एनिमल किंगडम से कर सकते थे। बट अगेन मस्का डोमेस्टिका है तो फैमिली उसकी क्या है? मसीडी, क्योंकि सफिक्स क्या लगता है फैमिली के लिए? या तो ए सी या तो ए ई, तो यहाँ ए ई लगा हुआ है, ठीक है। अपनी क्लास क्या हो जाएगी? ये इंसेक्ट है, और ऑर्डर क्या हो जाएगा? डिप्टेरा। मेरी एक गलती रहती है हमेशा, मेरे पुराने स्टूडेंट्स जानते हैं, मैं मैच सही करती हूँ पर ऑप्शन गलत फिल करती हूँ, मैं अक्सर ऐसा करती हूँ। तो मैं हमेशा मैच द फॉलोइंग में रुक जाती हूँ। अब ये बात मैं आपको क्यों बता रही हूँ? अपनी गलती बताने के लिए नहीं, आपको ये बताने के लिए कि आपकी गलती आप पहचानते हो। तो अगर आपकी भी ऐसी कोई गलती है, जैसे टिक सही लगाते हो पर फिल नहीं सही करते हो, ऊपर सही करते हो पर नीचे वन टू थ्री फोर काउंट सही नहीं करते हो हाउ मैनी वाले क्वेश्चन में, तो रुक जाया करो। थोड़ा सा पेशेंस अगर आपका माइनस वन होने से बचा सकता है तो रुक जाया करो, कोई उसमें गलत बात नहीं हो रही है। इतना मतलब स्पीड के चक्कर में जाओगे, एक्यूरेसी खराब करोगे, नेगेटिव करोगे। जो मुझे पता है कि मेरे से मैच द फॉलोइंग में गलती होती है तो मैं रुक जाती हूँ। अब मैं आराम से प्यार से इसको देखूंगी कि अच्छा थ्री है, फिर वन है, फिर फोर है, फिर टू है, है ना, थ्री है, फिर वन है, फिर फोर है, फिर टू है। अच्छा जी मैंने सही किया, तो आंसर क्या हो जाएगा? ए। तो थोड़ा सा अपनी गलती पहचान के रुक लेना अच्छी बात होती है। अगला क्वेश्चन देख लो जरा, कॉमन कैरेक्टर बताना है आपको टमेटो और पटेटो के बीच में कहां पर मैक्सिमम होगा। अब यहाँ पर ना दो आपका कॉन्सेप्ट लगता है, आपको ये सीक्वेंस पता है कि सबसे पहले हमारे पास क्या आता है? किंगडम। किंगडम के बाद हमारे पास क्या आता है? फाइलम। फाइलम के बाद हमारे पास क्या आती है? क्लास। क्लास के बाद हमारे पास क्या आता है? ऑर्डर। ऑर्डर के बाद क्या आती है? फैमिली।
फैमिली के बाद क्या आता है? जीनस, और जीनस के बाद क्या आता है? स्पीशीज। ये सही सीक्वेंस लिखा है मैंने, kingdom, division, class, order, family, genus और स्पीशीज। दूसरी बात जो आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए कि इस सीक्वेंस में, इस हायरार्की में जब आप हायर से लोअर की तरफ जाते हैं तो कॉमन कैरेक्टर इंक्रीज होते हैं या डिक्रीज होते हैं? फटाफट बता दो मुझे। कॉमन कैरेक्टर्स इंक्रीज होते हैं या डिक्रीज होते हैं? तो इंक्रीज होते हैं, क्योंकि आप सेम स्पीशीज की तरफ जा रहे हो, आपस में सिमिलैरिटी बढ़ती है, कॉमन कैरेक्टर्स बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, कॉमन कैरेक्टर मैक्सिमम कहाँ होंगे इन दोनों के लिए? इन दोनों का, अभी ध्यान से सुनना, इन दोनों का जीनस सोलेनम है, ठीक है, मैं लिख देती हूँ यहाँ पे, इन दोनों का जीनस अगर आप गूगल भी करके देखोगे सोलेनम है, और इन दोनों की फैमिली सोलेनेसी है। मतलब इन दोनों में दो चीजें कॉमन हो गई हैं यहाँ पे, इनकी फैमिली भी कॉमन है, इनका जीनस भी कॉमन है। लेकिन मुझे आंसर क्या करना है कि मैक्सिमम कॉमन कहाँ मिलेगा, तो जो नीचे होगा, जितना नीचे जाएंगे कॉमन कैरेक्टर बढ़ेगा। तो आंसर मुझे क्या देना चाहिए? जीनस। आंसर क्या होना चाहिए? जीनस। पर आंसर 2013 में क्या दिया था उस टाइम? फैमिली। अब मैं आपको एकदम सही क्लियर कट बात बता रही हूँ, प्लीज कंफ्यूज मत होना, बहुत ढंग से मेरी बात को समझना। जब ये पेपर आया था तो उस साल में जो आंसर की में दिया गया था वो दिया गया था फैमिली। रीजन बीइंग, हम तब जो पढ़ते थे, जो हमें पढ़ाया जाता था, जो उन बच्चों को पढ़ाया जाता था, जो उस टाइम का अपडेट था, टमेटो का जीनस सोलेनम नहीं था, टमेटो का जीनस लाइकोपर्सिकॉन पढ़ते थे हम लोग और यही पढ़ाया जाता था। और मैंने भी नीट दिया हुआ है, उसी टाइम दिया हुआ है, 15 के अराउंड दिया हुआ है। तो उसके बाद जब मैंने पढ़ाना शुरू किया, मैंने पढ़ाने की जर्नी शुरू करी, तो ऑफलाइन में बच्चे मेरे पास आने लगे कि मैम इसका आंसर होना चाहिए जीनस, और मैं लड़ देती थी, मैं डांट देती थी कि ऐसे कैसे भाई, तो मैं पता नहीं है फैमिली सोलेनेसी जीनस लाइकोपर्सिकॉन है, तो एक बार के लिए वो मान जाते थे। फिर उसके बाद वो अगले दिन फोन लाके मुझे दिखा देते कि मैम देखो, गूगल करो, जीनस देखो, इसका टमेटो का सोलेनम है। तो ये अपडेट अब हो चुका है, है ना, उसका जीनस सोलेनम है, जीनस भी सेम है, और जीनस सेम है तो मैक्सिमम कॉमन कैरेक्टर तो जीनस के होंगे, क्योंकि जितना नीचे जाएंगे कॉमन कैरेक्टर बढ़ेगा, सीधी सी बात है। तो आई होप आपको समझ में आया हो कि क्या फाइनल कंक्लूजन क्या है कि अगर ये क्वेश्चन 2025 में आएगा तो इसका आंसर ना जीनस होगा, लेकिन अगर मैं बोलूं 2013 में क्या आंसर दिया गया था तो फैमिली दिया गया था। And there is a very high chance कि ये आएगा नहीं बेटा, तो ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इस क्वेश्चन से क्वेश्चन आने के चांस बहुत कम है, आए तो NCERT से सीधे सीधे और डायरेक्ट आएंगे, ऐसा नहीं आएगा, तो टेंशन मत लेना, ठीक है। पर आई होप क्लैरिटी होगी।
अगला क्वेश्चन देखो 2011 में आया था। अगेन आपको क्या बताना था, करेक्टली मैच यहाँ पे बताना था। तो टाइगर के लिए टिग्रिस उसकी स्पीशीज होती है, पेंथीरा उसका जीनस होता है, थोड़ी देर पहले देखा आपने। कटल फिश मोलस्का को बिलोंग करती है, मोलस्का एक फाइलम है, हम एनिमल किंगडम में पढ़ते हैं। ह्यूमन में प्राइमेटा आता है, प्राइमेटा हमारा ऑर्डर है, हमारी फैमिली ह्यूमिनिडी है, होमिनिडी है, तो फैमिली नहीं है, प्राइमेटा तो ऑर्डर होता है। हाउस फ्लाई के लिए मस्का उसका जीनस है, उसका ऑर्डर नहीं है, ऑर्डर तो डिप्टेरा है, हमने थोड़ी देर पहले देखा था। तो करेक्ट हमारे पास क्या हो जाएगा, ए। आई होप ये चीज़ आपको क्लियर होगी। करेक्ट हमारे पास क्या हो जाएगा, ए। अगला क्वेश्चन देखो, स्पीशीज को आप क्या कंसिडर करोगे। अब देखो 2003 काफी पुराना पेपर, अब ऐसा क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा, मैं पहले ही बता दूं जहां इतना कंफ्यूजन हो रहा हो, क्योंकि ऑप्शन देखो, किंगडम से स्पीशीज की तरफ जाऊं तो मैं जानती हूं कि ये बेसिक यूनिट है, सबसे छोटी है, मैं जानती हूं ये लोएस्ट यूनिट है, आर्टिफिशियल नहीं है, ये रियल यूनिट है, मैं ये बात भी जानती हूँ। सारे ऑप्शंस मेरे लिए ठीक है, ये रियल यूनिट है। इनफैक्ट पूरे जो कैटेगरीज है, जो सात कैटेगरीज आप पढ़ते हो, kingdom, division, class, order, family, genus, species, उसमें इकलौती कैटेगरी जो सच में रियल में है वो स्पीशीज है। तो रियल यूनिट यही होती है, सबसे बेसिक यूनिट यही होती है। तो बेटा ए भी करेक्ट है, बी भी करेक्ट है, डी भी करेक्ट है, मैं ऑनेस्टली बता रही हूँ। हमें बस मोस्ट करेक्ट चूज करना था। मैं उस साल की बात करूं तो आंसर ए दिया था, ये मैं आपको बता देती हूँ। देखो सिर्फ बेसिक कहना उसको या सिर्फ लोएस्ट कहना से तो बेटर है कि रियल भी ऐड कर दो, क्योंकि ये बेसिक भी है, ये रियल भी है, चलो मैं इसको ज़्यादा करेक्ट मान लेती हूँ। अब यहाँ पे रियल बोल दिया और डिवाइस बाय टेक्सोनोमिस्ट, ये तो मुझे पता ही है कि सारी कैटेगरी टेक्सोनोमिस्ट ने बताई थी, तो शायद इन्होंने इसीलिए इसको कंसिडर कर लिया होगा कि रियल और बेसिक दोनों है। अगेन अ वेग क्वेश्चन, हर साल जैसे अपना ये माइटोकॉन्ड्रिया क्लोरोप्लास्ट वाला क्वेश्चन नहीं आया था 2024 में, फैक्ट बेस्ड था, या फिर वो जीपीपी वाला क्वेश्चन जो कितना उन्होंने उसमें गड़बड़ कर रखा था, जीपीपी एनपीपी वाला, वो जो टेन एक्स वाला लिया था, आ, उन्होंने पूछा उसमें था primary productivity at third trophic level, third trophic level पे प्राइमरी प्रोडक्टिविटी हो ही नहीं सकती, वो टर्शरी प्रोडक्टिविटी, वो क्वेश्चन कितना गलत था जो 2024 का था। पर ऐसे एक दो कॉन्ट्रोवर्शियल क्वेश्चन के लिए तो हमें तैयार रहना ही पड़ेगा, तो शायद ही वन ऑफ देम है। अब इसका हम कुछ नहीं कर सकते, अगर ऐसा आ भी गया तो हम मोस्ट करेक्ट चूज कर सकते हैं, हम एक आंसर करके आएंगे और एनटीए मोस्ट प्रोबेबली फैक्ट को मानेगा, उसके लिए हम तैयार रहेंगे, पर ज़्यादा परेशान हम नहीं होंगे इन चीज़ों से, ठीक है। यहाँ पर मैंने आपको बता दिया आंसर क्या चूज किया गया था, ए, क्योंकि रियल और बेसिक दोनों है। आगे देखो, इसमें आपसे पूछ रहे हैं which of the following is less general in character as compare to genus. Genus के कंपैरिजन में जनरल कम, जनरल कम मतलब कॉमन ज़्यादा। प्लीज इसका ना ऑपोजिट समझो, क्योंकि आप जो पढ़ते हो NCERT में आप जनरल नहीं पढ़ते कैरेक्टर, आप कॉमन पढ़ते हो। और आपको ये बात पता होगी कि अगर हम किंगडम से स्पीशीज की तरफ जाते हैं तो इस डायरेक्शन में जाने में कॉमन कैरेक्टर्स डिक्रीज होते हैं, सॉरी कॉमन कैरेक्टर्स इंक्रीज होते हैं, यही हम लोग पढ़ते हैं। और मुझे क्या बताना है, जनरल कम मतलब कॉमन ज्यादा, किसके कंपैरिजन में, जीनस के कंपैरिजन में। स्पीशीज से जस्ट ऊपर आता है जीनस बेटा, तो जीनस के कंपैरिजन में ज्यादा कॉमन कैरेक्टर किस में होंगे मुझे बताओ। और जीनस से ऊपर कौन आती है, फैमिली। जीनस से ऊपर कौन आती है, फैमिली। तो जीनस से ऊपर आने वालों में कॉमन कैरेक्टर ज्यादा होंगे या जीनस के नीचे आने वालों में कॉमन कैरेक्टर ज्यादा होंगे? ऑफ कोर्स नीचे आने वालों में कॉमन कैरेक्टर ज्यादा होंगे। और मुझे बताना भी क्या है कि ज्यादा कॉमन कैरेक्टर, क्योंकि लेस जनरल मतलब मोर कॉमन, तो मोर कॉमन किस में होगा, स्पीशीज में। तो आंसर क्या होगा, ए। ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन था, मैं इसको मार्क कर रही हूँ, ये समझने वाला क्वेश्चन था। अगेन मैं फिर से कहूँगी व्हाट इज लिविंग से इतना दिमाग नहीं लगाएगी एनटीए, बहुत कम क्वेश्चन पूछने लगी है इससे। पर आपकी एनसीईआरटी अगर कॉमन लिख रही थी, जनरल नहीं लिख रही थी, तो इतना तो हम समझ सकते हैं ना, जनरल कम है या जनरल कम पूछ रहे हैं मतलब कॉमन ज़्यादा पूछ रहे हैं, कॉमन ज़्यादा के लिए नीचे आना पड़ेगा, तो जीनस से नीचे कौन है, स्पीशीज, वो अपना आंसर हो गया। सिंपल था, सिंपल था लेकिन बढ़िया था, है ना। अगला क्वेश्चन देखो जरा, taxon is the unit of a group of, मतलब टेक्सॉन तो साइंटिफिक टर्म हम जो कैटेगरी के लिए यूज करते हैं, कोई भी कैटेगरी, तो ये किसका यूनिट हो गया? हम कोई अलग से सिर्फ एक, एक ऑर्डर, एक स्पीशीज, एक जीनस की बात नहीं कर रहे, ये सब टेक्सॉन है अपने आप में। तो टेक्सॉन यूनिट किसकी है? taxonomy से। टेक्सॉन से हम करते क्या है? टेक्सोनॉमिकल कैटेगरीज बनाते हैं, हायरार्की बनाते हैं, उसमें ऑर्गेनिज्म को फिट करते हैं। तो ये साइंटिफिक टर्म यूज हो रहा है और ये किसकी यूनिट है? ग्रुप ऑफ taxonomy की। आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? बी। ठीक है, अगेन ये डायरेक्ट एनसीईआरटी से नहीं है, लेकिन देखो 1996, 1996, अब ऐसे क्वेश्चन नहीं आएंगे तो डरने की बात नहीं है, लेकिन आप इसको एलिमिनेशन से भी कर सकते हो ऐसे क्वेश्चन को कि यार ये तो सारे टेक्सोन है, मैं किसी एक को कैसे चूज करूं, तो ये यूनिट किसकी हुई? taxonomy की। हम ऐसे इसको कर सकते हैं। ठीक है, चलो हमारा पीवाईक्यू खत्म, दो ही टॉपिक है अब न्यू एनसीईआरटी में, इतने ही पीवाईक्यू पूछे गए थे, इतना सा चैप्टर है, लेकिन हम NCERT Exemplar भी करके जाएंगे क्योंकि हमने देखा है कि एनटीए NCERT Exemplar से डायरेक्ट क्वेश्चन उठा के रिपीट करती है। तो NCERT Exemplar कर लेते हैं। चलो पहला क्वेश्चन देखो जरा, एज, और इसमें प्लीज ध्यान रखना, इस NCERT Exemplar में मैंने न्यू एनसीईआरटी ही ली है, ओल्ड एनसीईआरटी या एडेड टॉपिक नहीं लिया, एडेड टॉपिक हम अलग से करेंगे लास्ट में। ठीक है, आई होप आप अपनी गलतियां मिस्टेक नोटबुक में लिखते जा रहे हो। अगर आपको session से नए टॉपिक समझने में मदद हो रही है तो प्लीज वीडियो को लाइक करते रहो यार, ये मत क्या करो, साथ साथ में session को लाइक करते रहा करो। ठीक है, आगे देखो, as we go from species to kingdom, नीचे से ऊपर, एक तो मैं ग्रीन कलर यूज कर देती हूँ। As we go from species to kingdom in taxonomic hierarchy, number of common character, अगर हम नीचे से ऊपर जाते हैं तो कॉमन कैरेक्टर डिक्रीज होंगे, ऊपर से नीचे आते हैं तो कॉमन कैरेक्टर इंक्रीज होंगे। इस डायरेक्शन में जाने में कॉमन कैरेक्टर डिक्रीज होते हैं। आंसर क्या हो जाएगा? ए। ठीक है जी, अगला क्वेश्चन देखिए जरा, which of the following suffix used for unit of classification in plants indicate family. Family के लिए मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। देखो एक याद रखना बात, ऑर्डर में ना अक्सर आपको एल्स मिलता है। जैसे आपने ट्राइटिकम में देखा होगा पोएल्स या सैपिनडेल्स। तो दो, वैसे तो बहुत सारे सफिक्स हैं पर मैं सिर्फ आपको दो बता रही हूँ जिससे आपके मैक्सिमम क्वेश्चन निकल जाएंगे। ऑर्डर के लिए सफिक्स होता है एल्स और फैमिली के लिए सफिक्स होता है बेटा एसी या फिर एई, ठीक है, ठीक है। और दोनों आपको दे रखे हैं तो आप प्रायोरिटी वैसे इसी को दोगे क्योंकि यहाँ पे देखो आपको दोनों दिख रहे हैं, क्योंकि एई जो है ना वो कभी-कभी ऑर्डर में भी आ जाता है, तो प्रायोरिटी जो है एसी को देना। एई मैं इसलिए बोल रही थी क्योंकि जैसे होमिनिडी याद है आपको, उसके लास्ट में एई आता है, पर ये ना कम है। प्रॉपर सफिक्स जो हम याद कर सकते हैं फैमिली के लिए ना वो एसी है, तो आंसर होगा सी। ठीक है, क्लियर हो गया। तो आगे देखिए जरा क्या क्वेश्चन है अगला, सिस्टमैटिक्स है ना। द टर्म सिस्टमैटिक्स मतलब सिस्टमैटिक्स क्या है, taxonomy की बड़ी बहन। सिस्टमैटिक्स कैसे अलग है taxonomy से, बाकी तो सारी चीज़ें उसमें taxonomy जैसी हैं। उसमें बस हम डाइवर्सिटी और फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप की स्टडी करते हैं। अगर मैं NCERT की बात करूं तो diversity among the organism and their phylogenetic relationship या फिर एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप की हम बात करते हैं। ठीक है, तो सिस्टमैटिक्स में ऐसा नहीं है कि आइडेंटिफिकेशन नहीं है, ऐसा नहीं है कि nomenclature, आइडेंटिफिकेशन, classification ये सब नहीं है। हाँ, हैबिटेट की स्टडी स्पेशली इसके अंदर नहीं आती, पर जो NCERT की डायरेक्ट लाइन है जहाँ से क्वेश्चन बना है कि आप diversity of organism and their relationship, और वो भी कौन सा स्पेसिफिकली फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप, मतलब एंसेस्टर से रिलेशनशिप या एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप की हम बात करते हैं। ठीक है, जो चार पॉइंट्स होते हैं ना, जो चार कंपोनेंट्स होते हैं किसी भी taxonomy के, कैरेक्टराइजेशन, आइडेंटिफिकेशन, classification, nomenclature, वो taxonomy में भी है बेटा, वो सिस्टमैटिक्स में भी है। बस सिस्टमैटिक्स में आप फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप भी स्टडी करते हो। आंसर होगा सी। अगला क्वेश्चन देख लो, जीनस किसको रिप्रेजेंट करता है? एक इंडिविजुअल को, वो तो होती है बेटा स्पीशीज, जो खुद वो इंडिविजुअल होता है ना, जो रियल इंडिविजुअल होता है, जैसे मैंने आपको बोला रियल यूनिट, इसीलिए मैं बोल रही थी कि अगर मैं टिग्रिस बोल रही हूँ तो मैं टाइगर की बात कर रही हूँ, मैं लियो बोल रही हूँ मैं तो लायन की बात कर रही हूँ, मैं सेपियन बोल रही हूँ तो इंसानों की बात हम कर रहे हैं। तो स्पीशीज रियल यूनिट होती है, स्पीशीज उस इंडिविजुअल के लिए यूज होता है, जीनस नहीं। जीनस क्या है? ग्रुप ऑफ स्पीशीज है, group of closely related species है ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स, वो हो जाएगा। कलेक्शन ऑफ प्लांट और एनिमल नहीं है, वो तो आप टेक्सोनॉमिकल एड में पढ़ते हो। तो यहाँ पर आंसर आपके पास क्या हो जाएगा बेटा, सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, द टेक्सोनॉमिक यूनिट फाइलम हम किसके लिए यूज करते हैं? एनिमल के लिए। सेम उसके इक्विवेलेंट हम प्लांट के लिए क्या यूज करेंगे? डिवीजन। ये तो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, प्लीज इस बात को याद रखना। फाइलम हम एनिमल्स के लिए यूज करते हैं, डिवीजन हम प्लांट्स के लिए यूज करते हैं। आंसर क्या होगा? सी। अगला क्वेश्चन देखो, जितने भी ये लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं ये एक दूसरे से लिंक हैं, क्यों? क्योंकि इन सबके पास कॉमन जेनेटिक मटेरियल होता है, एकदम सेम टाइप का। अब ये थोड़ा सा, थोड़ा सा क्या, बहुत आपत्तिजनक स्टेटमेंट है। हाँ, हम पढ़ते हैं मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में मेजरली हमारा जेनेटिक मटेरियल डीएनए है, पर आरएनए भी होता है कहीं कहीं, सेम टाइप का भी नहीं होता, कहीं लीनियर होता है, कहीं सर्कुलर होता है, मतलब दिक्कत है यहाँ पे, ठीक है। They share a common genetic material but to varying degrees. जी हाँ, माना डीएनए है, मान लिया पॉलीन्यूक्लियोटाइड है, बट वेरिएशन है, कहीं डीएनए भी है, कहीं आरएनए भी है, और डीएनए भी है तो उसमें वेरिएशन है, कहीं लीनियर है, कहीं सर्कुलर है, कहीं सिंगल स्टैंडर्ड है, कहीं डबल स्टैंडर्ड है। ये ज़्यादा सही स्टेटमेंट है। क्या जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है सबका कॉमन सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन है? सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है कि किसी में कोई यूनिसेल्यूलर है, किसी के अंदर सेल जुड़ के मतलब मल्टी सेल्यूलर हो गए लेकिन लूज टिश्यू है, किसी में उसने प्रॉपर टिश्यू बना लिया, किसी में टिश्यू ने जुड़कर ऑर्गन बना लिया, कहीं ऑर्गन सिस्टम बन गया। तो पॉरीफेरा तो सेल्यूलर लेवल पे बैठा है, सिलेंट्रेटा टिश्यू और टीनोफोरा टिश्यू लेवल पे आ गए। क्या हम सारे सेम लेवल पे हैं? नहीं है, ऑफकोर्स नहीं है। ये स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगा, ऑल ऑफ दीज हो नहीं सकता। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? बी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, मैच द फॉलोइंग आया हुआ है आपके पास यहाँ पे। ठीक है, ये फिर से उसी टेबल पर है जो मैंने आपको बताया था कि हम लास्ट में पढ़ रहे हैं। अब किंगडम अपने पास क्या है? पांच किंगडम होती हैं गिनती की, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगस, प्लांट और एनिमल। यहाँ पर आपको एक ही मिल रही है, प्लांट ही। तो बी आपके पास क्या है? फोर। एक बार जरा बी ऑप्शन देखना, ठीक है। बी ऑप्शन यहाँ पर दे रखा है थ्री, यहाँ पर दे रखा है थ्री, यहाँ पर दे रखा है थ्री, यहाँ पर दे रखा है फोर। मैंने रैंडमली सबसे सिंपल ऑप्शन उठाया कि भाई किंगडम तो फाइव किंगडम classification है, पांच ही किंगडम होती है, कौन लगाएगा दिमाग। एक ही किंगडम मुझे दिख रही थी प्लांटी और एक ही ऑप्शन था। कभी कभी एनटीए इतनी मदद भी कर देता है, खैर ये तो एग्जाम्पलर है, पर एनटीए भी ऐसा करता है, नीट में भी ऐसा आता है। मान के चलो आपकी किस्मत अच्छी हो सकती है, आपकी हो सकती है, सही में हो सकती है, ठीक है, अभी खराब चल रही होगी पर अच्छी भी हो सकती है। तो ढूंढा करो, ऐसे छोड़ा मत करो चीज़ें कि नहीं आती तो छोड़ देंगे। कभी कभी एक ऑप्शन से भी आंसर बनता है, यहाँ पर बन रहा है ना, जैसे आप बाकी चीज़ें भी यहाँ पर मैच कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि देखो सोलेनम ट्यूबरोसम दिख रहा है आपको, जिसमें सोलेनम क्या होता है? जीनस, ट्यूबरोसम क्या होता है? स्पीशीज। सोलेनम ट्यूबरोसम किस फैमिली को बिलोंग करता है? सोलेनेसी, है ना। और इसका ऑर्डर क्या है? पॉलीमोनिएल्स। मैंने बाकी सारी मैचिंग भी कर ली, आप देख लो। ए को किससे मैच किया? सोलेनेसी, यानी कि फाइव से। किंगडम तो हम कर ही चुके हैं। ऑर्डर हमारे पास क्या है? पॉलीमोनियल्स, एल्स आता है, फिर से एल्स देखने को मिला आपको। तो सी का क्या हो जाएगा? टू। स्पीशीज क्या है? ट्यूबरोसम, यानी डी का क्या हो जाएगा? वन। जीनस क्या है? सोलेनम, यानी ई का क्या हो जाएगा? थ्री। तो मैंने क्रॉस चेक भी कर लिया, कोई गुंजाइश नहीं रखी है नेगेटिव होने की। आंसर क्या होगा? ए। फिर हमारे पास एड टॉपिक, हम एड टॉपिक देख लेते हैं बेटा, छोड़ेंगे नहीं हम इसको, व्हाट इज लिविंग हम कर लेंगे। छोटा सा टॉपिक है, जितने पीवाईक्यू और जितने एग्जाम्पलर हैं हम सॉल्व करके देख लेंगे। तो इसका पीवाईक्यू व्हाट इज लिविंग से एक दो हज़ार सात में आया था और दो हज़ार में आया था, बस दो बार आया है इस टॉपिक से क्वेश्चन, ठीक है। मिक्स क्वेश्चन आया वो आपने देखा है, पर दो ही बार आया, हम देख लेते हैं कैसा क्वेश्चन है। Living organism can be unexceptionally, मतलब कोई एक्सेप्शन नहीं है, इसका मतलब यूनिवर्सल है। देखो अपने दिमाग में ना चीज़ों को सिंप्लीफाई किया करो, आपकी सिली मिस्टेक होनी कम हो जाएगी कि लिविंग ऑर्गेनिज्म यूनिवर्सली है ना, कोई एक्सेप्शन नहीं है इस बात का, उसको हम डिस्टिंग्विश कर सकते हैं नॉन लिविंग से ऑन द बेसिस ऑफ, मतलब ये आपसे क्या पूछना चाह रहे हैं, डिफाइनिंग फीचर।
आप पांच कैरेक्टर पढ़ते हो, लेकिन हर कैरेक्टर में कोई ना कोई आपको एक्सेप्शन मिलता है, जैसे ग्रोथ है, रिप्रोडक्शन है, है ना, लेकिन मेटाबॉलिज्म कोई एक्सेप्शन नहीं है, डिफाइनिंग फीचर है। सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन कोई एक्सेप्शन नहीं है, डिफाइनिंग फीचर है। कॉन्शियसनेस कोई एक्सेप्शन नहीं है, डिफाइनिंग फीचर है। तो वो हमारे डिफाइनिंग फीचर है। तो ग्रोथ में तो हमें मिल गया, क्योंकि एक्सट्रिंसिक ग्रोथ हम पढ़ते हैं ना कि बाहर से मिट्टी आ गई किसी मिट्टी के उस पर टीले पे तो, तो उसकी ग्रोथ हो रही है। क्या वो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है? नहीं। ग्रोथ में एक्सेप्शन मिलता है, वो एक डिफाइनिंग फीचर नहीं होता। रिप्रोडक्शन में एक्सेप्शन मिलता है, वो एक डिफाइनिंग फीचर नहीं होता, क्योंकि खच्चर, infertile human couple, worker bee, तीन एग्जाम्पल एनसीईआरटी देती है कि ये तीनों को रिप्रोड्यूस करना नहीं आता या कर नहीं सकते, पर ये जिंदा है तो ये तो डिफाइनिंग फीचर नहीं है। Responsiveness to touch, interaction with the environment and progressive evolution. तो इन दोनों में आप क्या चूज करोगे बेटा? रिस्पॉन्सिवनेस कॉन्शियसनेस में आता है, पर इन्होंने ना सिर्फ एक रिस्पॉन्सिवनेस ले ली टच की। अब ज़रूरी नहीं हर कोई टच का सेंसेशन रखे। जैसे सेंस ऑर्गन्स ना धीरे धीरे डेवलप होते हैं एनिमल में, अगर आपको एनिमल किंगडम याद हो तो बहुत धीरे धीरे डेवलप होते हैं। जैसे जैसे आप फाइलम में आगे जाते हो तो सेंस ऑर्गन्स या रिस्पॉन्सिवनेस या इक्विलिब्रियम, अलग अलग ऐसे सेंस ऑर्गन्स आते रहते हैं जो रिस्पॉन्स करने में मदद करते हैं। तो इसमें भी आपको कहीं ना कहीं शायद एक्सेप्शन मिल जाए, पर हर living organism interaction with the environment and progressive evolution show करता है। एनसीईआरटी की लाइन है। आंसर यहाँ पर आपके पास क्या हो जाएगा? बी। अगला क्वेश्चन देखो, मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर सारे लिविंग सिस्टम का क्या होगा? कि हम ऑक्सीजन यूटिलाइज करते हैं एनर्जी जनरेट करने के लिए, हम जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को रेप्लिकेट करना जानते हैं। एक्चुअली तो यही हमको लिविंग रख रहा है, क्योंकि डीएनए रेप्लिकेशन हो रहा है जो हम सबको लिविंग रख रहा है। प्रोड्यूस गैमेट, ये तो हर किसी का है ही नहीं, क्योंकि गैमेट बनता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, हर ऑर्गेनिज्म सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता ही नहीं। सन का यूज करना मेटाबॉलिक एक्टिविटीज के लिए, ये एक्चुअली डायरेक्ट सन का यूज करना तो सिर्फ प्लांट को आता है, हम तो बाद में इनडायरेक्टली उसको यूज कर रहे हैं, हम तो एनर्जी बना रहे हैं। और सारे ऑर्गेनिज्म एरोबिक भी नहीं होते, एनएरोबिक होते हैं। तो ये सारी चीज़ें ना जहाँ पर एक्सेप्शन है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर हो ही नहीं सकते। हम सब किसी ना किसी तरीके से, चाहे ए सेक्सुअल हो चाहे सेक्सुअल है, कंटिन्यूटी मेंटेन करने के लिए जेनेटिक मटेरियल रेप्लिकेट करते हैं, वो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट फीचर हो जाएगा कंटिन्यूटी मेंटेन करने के लिए कि हमारा जेनेटिक मटेरियल जो हमें रेगुलेट करता है वो हम रेप्लिकेट करते हैं बाय ईदर वे। ठीक है, आंसर हो जाएगा बी। इट यही टॉपिक जो आपका एडेड टॉपिक है व्हाट इज लिविंग, उससे एग्जाम्पलर का क्वेश्चन देख लेते हैं। ठीक है, आपसे पूछ रहे हैं इसमें से कौन सा डिफाइनिंग फीचर है एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए। ग्रोथ में एक्सेप्शन है, रिप्रोडक्शन में एक्सेप्शन है, आ, हर कोई साउंड तो नहीं बना पाएगा, तो यहाँ पे रिस्पॉन्स टू एक्सटर्नल स्टिमुली आ जाएगा। तो डिपेंडिंग ऑन दी ऑप्शन आप मोस्ट करेक्ट यहाँ पर चूज करते हो और आंसर आपके पास क्या हो जाएगा बेटा, डी। तो with this we have finished your chapter one. आप कमेंट सेक्शन में जितनी आपने स्कोर किया है, आई होप आपने सिर्फ आंसर्स देखे नहीं है, आपने अपना स्कोर बनाया हो, अपनी मिस्टेक नोटबुक में लिखा हो कि मेरे से ये गलती है। मैं उम्मीद करती हूँ कि गलतियाँ कम से कम हो ताकि आपकी मिस्टेक नोटबुक आराम से प्यार से बैठी रहे और बहुत कम चीज़ें उसमें हो लास्ट में रिवाइज करने के लिए। लेकिन अगर कोई टॉपिक आपका वीक रह गया है तो अपना स्कोर और अपना वीक टॉपिक कमेंट सेक्शन में लिख के जाना कि यहाँ पर मैंने थोड़ी सी गलती करी थी और मैं कल आऊँगा उसको कंप्लीट करने या आऊँगी उसको कंप्लीट करने। तो मैं मिलूंगी आपसे कल और अपना ऑनेस्ट मेरे साथ ट्रैक आप कमेंट सेक्शन में रखेंगे, ठीक है। तो I see you soon, thank you so much. अगर पीवाईक्यू बुक नहीं लिए तो फंडा बॉक्स डॉट इन पे जाकर उसको परचेज कर लो, क्योंकि ऑफकोर्स अगर सेम बुक आपके पास होगी बेटा तो हमारे लिए प्रैक्टिस करना भी ईजी होगा और आपको बहुत रेलेवेंट क्वेश्चंस यहाँ पे मिल जाएंगे विद सॉल्यूशंस, विद हिंट्स और टॉपिक वाइज डिस्ट्रीब्यूटेड। तो I will see you soon with the next video. Next PYQ हम लोग करेंगे थर्सडे को, नेक्स्ट पीवाईक्यू हम लोग करेंगे थर्सडे को बायोलॉजिकल classification का, लेकिन कल ट्यूसडे हम लोग करेंगे टॉप 100 क्वेश्चन लिविंग वर्ल्ड के, ठीक है। तो उसके लिए आप लोग तैयार रहिएगा, जो भी वीक टॉपिक है वहां पर उसको खत्म कर लेंगे। तो I will see you soon, till then take care and keep learning.